हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं Raj Mehra आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा किस तरह से आप अपने Instagram आईडी को डिलीट कर सकते हैं, यानी कि आप अपने Instagram Account को हमेशा के लिए डिलीट कर सकते हैं। अगर आपके पास में मल्टीपल अकाउंट है तो आप एक अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं। तो आप हमें COMMENT करके बताएं कि आप अपने अकाउंट को क्यों डिलीट करना चाहते हैं। तो दोस्तों, मेरे पास में अभी दो अकाउंट हैं, तो इसलिए हम एक अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में Instagram को ओपन करना है। उसके बाद में आपको उस आईडी को यहाँ पे लॉगिन कर लेना है जिस आईडी को आप डिलीट करना चाहते हैं। उसके बाद में आपको राइट साइड में नीचे आपको प्रोफाइल का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर क्लिक करना है। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद में ऊपर आपको थ्री लाइन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। थ्री लाइन पे जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद में फर्स्ट में आपको देखने को मिलेगा अकाउंट सेंटर का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। अकाउंट सेंटर के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब आपको यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। पर्सनल डिटेल्स के ऑप्शन पे जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, आपको मैं इस वीडियो में कम समय में अपने Instagram Account को डिलीट करना सिखाने वाला हूँ। उसके बाद में आपको देखने को मिलेगा अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद में डीएक्टिवेशन और डिलीशन का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब आपको अपना यहाँ पे Instagram की आईडी का यूज़र नेम वो शो हो जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। आपसे पूछा जाएगा कि यही आईडी आप इसको डिलीट करना चाहते हैं तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं। आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा डीएक्टिवेट अकाउंट, जो कि टेम्परेली डिलीट होता है। अगर आप हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हैं तो आपको सेकंड नंबर को सिलेक्ट करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे डिलीट अकाउंट, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको कंटिन्यू का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर क्लिक करना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में आपसे एक रीज़न पूछा जाएगा कि आप क्यों अपने अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे कोई भी एक रीज़न है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। इसमें हम सेलेक्ट करते हैं क्रिएट एक सेकंड अकाउंट, इस पर हम क्लिक करते हैं। जैसे आप सेकंड नंबर पे क्लिक कर देते हैं उसके बाद में आपको कंटिन्यू का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में दोबारा से आपको कंटिन्यू पे और क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलता है। अब आपको क्या करना है, जब आप अपनी आईडी को लॉगिन करते हैं उस टाइम जो पासवर्ड डालते हैं लॉगिन पासवर्ड, उसको आपको यहाँ पे एंटर करना है। तो आपको बता दूं कि आपको सही से अपना जो लॉगिन पासवर्ड है वो इसमें एंटर करना है। तो चलिए यहाँ से हम अपना पासवर्ड एंटर कर देते हैं। उसके बाद में हम कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। जैसे ही आप पासवर्ड डाल के कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलता है। अब आपको डिलीट अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप डिलीट अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं उसके बाद में कुछ ही सेकंडों में आपका जो Instagram का अकाउंट है वो डिलीट हो जाएगा। आप यहाँ पे डेट चेक कर सकते हैं, दिसंबर चौबीस दो हज़ार चौबीस को हमारा जो अकाउंट है वो हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। अगर आप डिलीट करते ही दोबारा से इसको लॉगिन करेंगे तो आपका जो अकाउंट है वो रिकवर हो जाएगा। अगर आप तीस दिन तक इस अकाउंट को नहीं और रीओपन करेंगे तो आपका अकाउंट है वो कभी भी लॉगिन नहीं होगा। तो आपको अपने अकाउंट को दोबारा से लॉगिन नहीं करना है। तो दोस्तों, इस तरह से आप अपने Instagram Account को डिलीट कर सकते हैं। आज की वीडियो में बस नहीं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।